कुछ ही समय में आप सभी लोग वर्ष 2024 में प्रवेश कर जाएंगे। वर्ष 2023 को लेकर के कुछ ही समय बचा है, कुछ ही दिन बचे हैं और 2024 को लेकर के सबके अंदर एक एक्साइटमेंट होगा। लेकिन मैं एक बात बताऊं, आप लोग छात्र हैं तो छात्रों के लिए कोई बहुत बड़ा चेंज नहीं आएगा कि आपकी लाइफ में कोई बहुत बड़ा चेंज आ जाएगा। पढ़ना आपको 2023 में भी था, पढ़ना आपको 2024 में भी है। बस ये है कि <clears throat> कई बार क्या होता है कि जब कोई परिवर्तन होता है, जैसे मान लीजिए वर्ष में परिवर्तन हो रहा है, तो एक स्वाभाविक उत्साह होता है हमारा। किसी तिथि में, किसी पर्व में, नए वर्ष में स्वाभाविक उत्साह होना लाजमी है। जब बदलाव होता है, कोई चेंज होता है, मान लीजिए कोई एक स्थान पे आप काफ़ी लंबे समय से रह रहे हैं, जब दूसरी जगह पे जाते हैं तो वहाँ पे उत्साह होता है। अच्छा, मैं आज आप लोगों के लिए एक छोटी सी बात बताता हूँ। जैसे आप लोग घर में बहुत सारे लोग पढ़ रहे होंगे तो उनके मन में क्या रहता है कि मैं कहीं पर बाहर जाके पढ़ूं, कहीं जाऊं, ऑफलाइन कोचिंग ज्वाइन कर लूं, है ना। और एक बात और बताऊंगा, ये दोनों बहुत ही जो है एक कंट्राडिक्टरी बातें हैं। तो बहुत सारे लोग घर में रह के पढ़ रहे होंगे, एक बार मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा कि आप में कितने लोग घर में रह के पढ़ रहे हैं। तो उनको लगता है कि मैं बाहर चला जाऊं। ये दरअसल बदलाव की बात हो रही है कि आप जगह बदलना चाह रहे हैं। अच्छा, जो बाहर रह रहे हैं उनकी अपनी चैलेंजेस हैं। जो बाहर रह रहे हैं, एक तो हर महीने अच्छा खासा खर्चा होता है, घर से मंगवाते होंगे पाँच हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार, कुछ लोग इससे भी ज़्यादा वाले भी होंगे, कुछ पाँच हज़ार से कम वाले भी होंगे। जैसे घर वाले अनुमति दे रहे होंगे वैसी परिस्थितियों में रह रहे होंगे। खुद ही खाना बनाना पड़ रहा है या टिफ़िन से खाना खा रहे हैं, या फिर ये हो रहा होगा कि आप लोग खाना जो है खुद पका रहे होंगे, पूरा का पूरा टाइम नून तेल में चला जा रहा होगा। आज नमक नहीं है, कल तेल नहीं है, परसों जीरा नहीं है, फिर आटा नहीं है, फिर सब्जी ख़त्म हो गई। बहुत सारे बच्चों के साथ दिक्कत होती है। अच्छा, इनके दिमाग में चलता रहता है कि यार घर ही ठीक था, घर में कम से कम ये जिम्मेदारियां तो नहीं थी कि आज कपड़े धुलने हैं, आज ये करने हैं, आज ये करने हैं। बहुत सारे बच्चों का जो बाहर रहने वाले हैं, बहुत सारा टाइम तो ऐसे ही चला जाता है। और घर रहने वालों का क्या है, सारी सुविधाएं मिल रही हैं पकी पकाई। घर वालों के साथ ये है, खाना भी मिल रहा है, बस पढ़ना है घर पे। यदि देखा जाए ओवरऑल तो आपके लिए घर भी एक अच्छी स्थिति हो सकती है, लेकिन अब उनके एक्सक्यूजेज अलग तरीके के हैं। लग रहा होगा कि घर पे रह रहे हैं तो कोई ना कोई काम बता दे रहे हैं, घर पे रह रहे हैं तो माहौल नहीं है, बच्चे नहीं है, दरअसल ये सारी चीज़ें हैं। या हो सकता है बाहर का आनंद लिया ना हो, आप में से बहुत सारे लोग बाहर का आनंद नहीं लिया हो।
तो बाहर जो रह रहे हैं उनको घर याद आ रहा है, जो घर में रह रहे हैं उनको बाहर याद आ रहा है। दरअसल दोनों ही बदलाव चाहते हैं, दोनों। अच्छा, बाहर रहने वालों के साथ एक दुविधा भी है, जैसे घर से वो चले आ रहे हैं, अब वो चाहते तो हैं कि हम घर वापस चले जाएं, लेकिन वो जा नहीं पाते। एक संकोच होता है कि किस मुंह को लेकर के जाएंगे। और एक फाइनेंशियली भी बहुत सारी चैलेंजेस रहते हैं, मतलब बाहर रहने वाला बच्चा इतना आसान जीवन नहीं जीता है, क्योंकि हर महीने एक तो उसको एक सर्टेन अमाउंट चाहिए जिससे उसका सर्वाइवल चल सके, और बहुत सारे खर्चे होते हैं। मुझे सबसे बड़ा खर्चा तो बुक्स का लगता है कि किताबें खरीदनी है, कॉपी खरीदनी है, पेन खरीदना है। और दरअसल गार्जियन क्या करते हैं ना, आपका रूम का रेंट आपको दे देंगे, खाने का खर्चा दे देंगे, लेकिन वो किताबों के लिए इन सबको लेकर के बहुत सारे अदर खर्चे जो होते हैं वो कैलकुलेशन में नहीं रहते हैं। तो उन्हें भी लगता है कि हम पैसे तो भेज रहे हैं, लेकिन आप किस तरीके से एडजस्ट करके चलते हैं, ये मतलब है, बहुत सारे बच्चों की प्रॉब्लम है, मुझे पता है। किताब आप कभी फिर दूसरे दोस्त की लेकर के उसकी पढ़ते हैं। तो मैं आपको पहली चीज़ तो प्रायोरिटी में हमें बुक्स ही रखनी चाहिए, क्योंकि बाहर आए हुए तो किताब पहले खरीदना है, कॉपी पहले खरीदना है, क्लास पहले लेना है, है ना। कोचिंग की फीस वगैरह भी होती है, बाहर जाकर के कोचिंग ज्वाइन करते हैं। तो आज के टाइम पे जो समय चल रहा है, अब <clears throat> बाहर भी पढ़ाई होती है, ऐसा नहीं है कि बाहर पढ़ाई नहीं होती है। दरअसल इन्वायरमेंट यहाँ पे होता है दिमाग के अंदर, ये जब आपका अशांत हो जाएगा ना, चाहे वो घर पे रहें चाहे बाहर रहें। बाहर बहुत सारे लोग इतने सारे मित्र बना लेते हैं कि वो पूरा दिन आपका खराब कर जाएंगे, खत्म कर जाएंगे। तो एक दिक्कत ये भी होती है आप में से बहुत सारे लोग की। अच्छा, कुछ लोग जॉब में हैं। अच्छा, एक और मजे की बात बताऊं, आप में से कुछ लोग जॉब में हैं तो उनको लग रहा है कि काश कुछ दिनों की छुट्टी ले लूं। जैसे मेरे पास बहुत सारे गवर्नमेंट जॉब वाले आते हैं, वो कहते हैं सर एक महीने की दो महीने की छुट्टी लेके पढ़ लूं क्या, क्योंकि उनके पास ज्यादा छुट्टियां उनको मिलती नहीं है। हाँ, ये होता है छुट्टियां यदि उन्होंने बचा रखी हैं तो एक साथ एक महीने दो महीने के ले लेते हैं। मैं उनसे कहता हूँ परीक्षा के लिए बचा के रखो। कुछ लोग कहते हैं सर प्राइवेट सेक्टर में हूं, जॉब ही छोड़ दूं क्या। अच्छा, जो बेरोजगार हैं, जो जॉब नहीं कर रहे हैं, कुछ लोग जॉब के साथ भी तैयारी कर रहे हैं ना, उनके मन में ये चल रहा है यार काश टाइम ज्यादा मिल पाता, काश पूरे दिन से थक के आते हैं। और जो यहाँ पे घर पे बैठे हुए हैं, पढ़ाई करने का पूरा टाइम मिल रहा है, फुल टाइम स्टूडेंट हैं, उनके दिमाग में क्या लगता है यार कहीं जॉब तो नहीं लग जाएगी पांच हजार दस हजार रुपए की, जो ये मुझे घर से मंगवाना पड़ता है, ये मंगवा। वो भी एक बदलाव चाहते हैं। जॉब वाला चाहता है कि मैं घर में बैठ जाऊं, कोई मेरे को सपोर्ट करने वाला मिल जाए, या जो मैंने अर्निंग कर ली है इसी में तैयारी कर लूं। और जिसके पास, तो ये सब बदलाव की बात है। कोई घर से बाहर जाना चाहता है, बाहर वाला घर जाना चाहता है, जॉब करने वाला जॉब छोड़ना चाहता है, जॉब नहीं करने वाला जॉब पकड़ना चाहता है। तो मैंने जो आपको शुरुआत में बताया कि ये बदलाव की कहानी है पूरी की पूरी।
हम बदलाव चाहते हैं, हम बदलाव के प्रेमी हैं, बदलाव ही हमारी आदत बन जाती है। हमें लगता है कि बदलाव करेंगे तो चीज़ें बढ़िया रहेंगी। तो मेरा आप सभी से गुजारिश है कि आप सभी लोग, ठीक है, बदलाव को लेकर के आपके मन में बहुत सारी बातें चल रही हैं, लेकिन मैं आपको सिर्फ इतनी सी बात बताऊंगा कि जीवन जो है ना आपका, ये खुद का है और आपको समझना है कि आपके पास सिर्फ एक ही कैपिटल है, टाइम। चाहे आप घर पे रहें, चाहे बाहर रहें, चाहे जॉब करें, चाहे आप ऐसे ही पढ़ाई करें, जो कुछ भी करें, आपका टाइम बर्बाद नहीं होना चाहिए। कोई भी ऐसा एलिमेंट जो आपका टाइम खराब कर रहा है उससे बचना चाहिए। और बाहर जाकर के भी, जैसे लोग घर पे रह रहे हैं, घर पे यदि आपके पास पर्याप्त जगह है पढ़ने की, पर्याप्त जगह का मतलब एक एनवायरनमेंट है कि आप घर पे पढ़ सकते हैं, तो बाहर कोई ऐसा नहीं, आज के टाइम पे माध्यम इतने हैं, घर बैठे आपके पास पूरा संस्थान आपको उपस्थित है, आराम से आप पढ़ सकते हैं, आप आराम से पूरा कंटेंट कंज्यूम कर सकते हैं। आपको पढ़ना ही तो है और क्या करना है बताओ। तो ये आप लोगों को ध्यान में सभी लोगों को रखना चाहिए। तो बहुत सारे लोग समय खोज रहे हैं, बहुत सारे लोगों के पास समय है तो उनको लग रहा है इस समय को कहीं और निवेश कर दें। तो मेरा सिर्फ एक ही उद्देश्य है, सारा का सारा काम केवल अपने लक्ष्य के लिए रखिए, अपनी पढ़ाई के लिए रखिए। जॉब वालों के पास जितना समय बचता है मैक्सिमम वो सिर्फ पढ़ाई करें। जो लोग फुल टाइम स्टूडेंट हैं समय बर्बाद ना करें, फुल टाइम केवल पढ़ाई करें और इधर उधर भटकने की कोशिश ना करें। पढ़ाई ही आपका सर्वोपरि है। 2023 में भी आपने पढ़ाई की है, 2024 में भी पढ़ाई ही करनी है आपको। अभी मैं आप लोगों को एक दिनचर्या वाला वीडियो बना के अगेन दूंगा 2024 के लिए कि आपको 2024 के लिए किस शेड्यूल के साथ रहना है। यदि आपने ये शेड्यूल को अपना लिया तो आपको बहुत बेनिफिट होगा। कल ही मैं आपको एक वीडियो उपलब्ध करा दूंगा दिनचर्या का, azad ias academy के यूट्यूब चैनल पर वीडियो रहेगा। सुबह मॉर्निंग में एक बार फिर से डिस्कस कर देंगे कि आपकी क्या शेड्यूल आप बना सकते हैं। तो नए साल में आप ये कर सकते हैं, इस शेड्यूल के साथ जा सकते हैं जो शेड्यूल मैं आपको बताऊं, है ना। संकल्प उसमें बस यही है, पढ़ाई का संकल्प लेना है, समय नहीं बर्बाद करने का संकल्प लेना है और अभी से लेकर अभी तक चीजों को लेकर चलना है। यदि इतना कर पाए तो चीजें हो जाएंगी, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो जो भी पढ़ाई करना चाहते हैं वो कहीं भी कर सकते हैं, किसी भी परिस्थिति में कर सकते हैं। लोग तो जो है घर में माहौल नहीं होता तो मंदिर चले जाते हैं, कोई गांव पड़ोस में मंदिर है, मंदिर के अंदर जाके बैठ के पढ़ लेते हैं, किसी परिसर में जाके पढ़ लेते हैं जहां शांत रहता है, खुलापन रहता है, लाइब्रेरी में जाके पढ़ लेते हैं। कोई ना कोई जगह तो आपको निकालनी पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि आपके घर में यदि अशांति का माहौल है तो आपके आसपास कहीं पे पढ़ने की जगह ही नहीं है। छत पे चले जाइए, छत पे जाके पढ़िए। अभी तो ठंड का माहौल है, ठंड में बढ़िया जैसे सूरज निकल जाए बढ़िया आराम से जाके पढ़िए। गर्मी में आराम से जो है जाकर के, तो ओवरऑल आपको पढ़ना है बस। ये पहला रेजोल्यूशन, पहला संकल्प आपका होना चाहिए। यदि आप पहला रेजोल्यूशन, पहला संकल्प सिर्फ ये इंजॉयमेंट को बना रहे हैं तो कोई फायदा नहीं है। इंजॉयमेंट अभी भी नहीं आप कर पा रहे हैं क्योंकि मन में दुविधा चल रही है। और छात्र के लिए हर दिन बराबर होते हैं, छात्र के लिए तिथि त्यौहार सब कुछ बराबर होते हैं। कोई ऐसा नहीं होता कि कोई तिथि त्यौहार में आकर के बहुत बड़ा चेंज, हाँ थोड़ा उत्साह रहता है वो अलग बात है, लेकिन पढ़ना है आपको, हर टाइम पे पढ़ना है। आपका समय ही प्रीसियस है। इस बार आपने कोई त्यौहार नहीं मनाया तो अगले साल कोशिश करिए कि सिलेक्शन के बाद फिर त्यौहार ही त्यौहार है, दिवाली ही दिवाली है। अपने पैसे से त्योहारों का एंजॉय करेंगे, अपने पैसे से आप पार्टी करेंगे। पिताजी के पैसे को अन्यथा बर्बाद मत करिएगा। आप में से बहुत सारे लोगों को पिताजी का पैसा जो है मिल रहा है तो उसको ऐसा नहीं कि वो बेचारे किस परिश्रम मेहनत के साथ आपको दे रहे होंगे, उसको जो है आप पूर्ण सदुपयोग करिएगा। मेरा बस ये आप लोगों को सलाह है, ठीक है। तो ये आप सब लोग जरूर ध्यान में रखिएगा। खूब पढ़ाई करिए, खूब मेहनत करिए और निश्चित टाइप पे चीजें अच्छे से रखिए, ठीक है। और अपना टाइम मैक्सिमम, कोई भी घर पे किसी भी प्रकार का कार्यक्रम चल रहा है, घर में किसी भी प्रकार की कोई भी परिस्थिति हो रही है, ठीक है वो तो होगा, लेकिन आपको अपना माइंडसेट पढ़ाई वाला बना के रखना है कि मुझे जहां पे भी टाइम मिलेगा, जितना भी समय मिलेगा, मुझे चीजों में ज्यादा इन्वॉल्व नहीं होना है, अपनी बुक्स के साथ इन्वॉल्वमेंट हंड्रेड परसेंट रखनी है, बुक्स के साथ इंगेजमेंट हंड्रेड परसेंट रखनी है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो 2024 के लिए आप लोगों को एक मैं शेड्यूल दूंगा दिनचर्या का, ठीक है, और कल ही डिस्कस करेंगे, क्लास के बाद दिनचर्या का शेड्यूल डिस्कस करेंगे, जिसमें हम पूरे दिनचर्या को देखेंगे 2024 में आपकी दिनचर्या क्या होनी चाहिए सुबह से शाम तक की। और यदि आपने ये दिनचर्या को फॉलो कर लिया तो आपकी तैयारी में कोई कमी नहीं रहेगी, कोई कसर नहीं रहेगा। इससे पहले भी दिनचर्या के सेशन दे चुका हूं, लेकिन 24 के लिए आपका क्या शेड्यूल रहना चाहिए सुबह से शाम तक का, ये आप रेजोल्यूशन के तौर पे ले सकते हैं, जो मैं आपको बना के दूंगा, बहुत ही व्यवहारिक और धरातली स्तर पर, ठीक है। चलिए।